स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन case study question है चैप्टर coordinate geometry से। ए बी सी डी चार पोजीशन है स्टूडेंट्स की। हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि ए बी सी डी किस तरह की क्वाड्रिलेटरल है। If you join this A to B, B to C, C to D and D to A, तो which type of quadrilateral it will be. तो ये आपकी बुक का क्वेश्चन है, वहाँ पे सेम ऐसे दिया हुआ है, सब कुछ में एज इट इज पूछा गया। तो हम ये अगर ए बी सी डी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करना चाहें तो ए के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास आएंगे, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ थ्री कॉमा फोर, बी के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास आएंगे सिक्स कॉमा सेवन, सी के कोऑर्डिनेट्स आएंगे नाइन कॉमा फोर और डी के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास आएंगे सिक्स कॉमा वन। ये कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास, ए बी सी डी के कोऑर्डिनेट्स हैं। अब क्वेश्चन ये है कि what is determine the distance A B. तो ए बी अगर आपको फाइंड करना है तो ए बी में डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो ए बी के लिए आएगा three minus six whole square plus four minus seven whole square in the square root. ये डिस्टेंस फॉर्मूला होता है। तो ये बनेगा minus three square plus minus three square in the square root, nine plus nine in the square root which equals to under root eighteen, so three root two. तो जो डिस्टेंस ए बी है that will be three root two, ये हमारे पास आएगा। Then next is determine the distance B D. अगर हम देखें बी से डी तो सीधा हम फाइंड कर सकते हैं, उसके लिए डिस्टेंस फॉर्मूले की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव है, तो यहाँ पे आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। हम सीधा डी से स्टार्ट करेंगे, इसको जीरो लेके one two three four five six, तो ये हमारे पास आ गया six units. Then distance A B, A B जो है ए बी ऑपोजिट के बराबर होगा, ए बी जो है वो सी डी के बराबर होगा, क्योंकि हम ये प्रूव कर चुके हैं ये अपोजिट साइड जो है वो उसकी इक्वल हो जाएंगी। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे ए बी और सी डी जब हम डिस्टेंस फॉर्मूले से फाइंड करेंगे तो ये भी हमारे पास सेम आएगा थ्री रूट टू, तो A B equal to C D हो जाएगा। और ए सी, ए सी जो है one two three four five six, A C B D के बराबर है, तो A C equals to B D हो जाएगा। अब हमारे पास इसमें फोर्थ क्वेश्चन आ गया, fifth part, which of the following is correct. अब देखिए अगर आप इसमें देखें तो डायगोनल्स इक्वल हैं, diagonals are equal, opposite sides are equal. तो डायगोनल इक्वल होने की कंडीशन दो होती हैं, या तो वो रेक्टेंगल होगा या वो स्क्वायर होगा। तो इसमें से देखते हैं कौन सी ऑप्शन हमारे पास है। ट्रेपीजियम बिल्कुल नहीं, square, kite and collinear points. तो ये जो है वो स्क्वायर बनेगा क्योंकि रेक्टेंगल के ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पे स्क्वायर आएगा। और वैसे भी अगर आप बुक में देखो तो ये क्वेश्चन में स्क्वायर बनता है because all sides are equal and diagonals are also equal.